हेलो फ्रेंड, स्वागत करते हैं आप सभी का अपने इस YouTube channel study our life में। तो आज फिर से हम लेके आ गए हैं बीएसएससी के लिए, यानी बिहार सचिवालय सहायक के लिए प्रैक्टिस सेट, जो कि Gyan Bindu gs Accdamy का है, रोशन आनंद सर के द्वारा। जो पेड कोर्सेज वाला प्रैक्टिस सेट है, जिसमें टोटल आपको 10 प्रैक्टिस सेट देखने को मिलेगा। और इसी प्रैक्टिस सेट को आज हम करने वाले हैं, प्रैक्टिस सेट नंबर चार को आज हम देखेंगे। तीन तक आपका हम अपलोड कर चुके हैं वीडियो के साथ, आपको पीडीएफ भी इसका प्रोवाइड कर दिया गया है टेलीग्राम चैनल पे, उसे भी आप लोग जाके ज्वाइन करके बना सकते हैं। बना के आप आंसर आंसर में एक चीज़ अब बार बार आप लोगों को रिपीट करती हूँ कि आंसर इसमें जो दिया हुआ है पीडीएफ में बहुत मिसप्रिंट है, तो आप लोग आंसर इसका पीडीएफ से ना मिलाएं, आप आंसर हमारे वीडियो के माध्यम से मिला लें और कुछ एक्सप्लेनेशन भी से आपको देखने को मिल मिल जाएगा। जो क्वेश्चन में कन्फ्यूजन होगा वो एक्सप्लेनेशन देख के आप कन्फ्यूजन क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इसी चीज़ को देखते हुए आगे हम शुरू करते हैं आज के प्रैक्टिस सेट नंबर चार को। ठीक है, देखिए पहला प्रश्न आपका क्या है कि ठोस अपशिष्ट जब मिट्टी एवं भूमिगत जल में पहुंचकर उसे प्रदूषित कर देता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं। देखिए कोई ठोस अपशिष्ट जो होता है जब मिट्टी एवं भूमिगत जल में चला जाता है, जो मतलब मिट्टी के अंदर जो पानी होता है उसमें चला जाता है और उस जल को प्रदूषित कर देता है, उसको क्या कहते हैं, लीचिंग कहते हैं। इस प्रोसेस को लीचिंग कहते हैं। देखिए ये सभी जो आपको ऑप्शन दिख रहा है ना, ये सारा ऑप्शन क्या है, एक निपटान, ये क्या कहते हैं इसको, अपशिष्ट निपटान विधि है। सब जो है ठोस अपशिष्ट निपटान विधि है। देखिए ठोस अपशिष्ट निपटान विधि की अगर हम बात करें तो देखिए सबसे पहले हम इसके बारे में समझते हैं। माइक, ये जो ऑप्शन आपका बी दिख रहा है माइक्रोमीडेशन, इसके बारे में हम समझते हैं ये क्या होता है। ये भी एक ठोस अपशिष्ट का निपटान विधि है। इसमें क्या होता है कि सूक्ष्म जीव की सहायता से ठोस अपशिष्ट का निपटान किया जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, माइक्रोडिमेशन कहते हैं। ठीक है, जैव संवर्धन की अगर हम बात करें तो ये भी एक निपटान की विधि है जो सूक्ष्म जीवों को क्या किया जाता है, कृत्रिम तरीकों को बढ़ाकर, सूक्ष्म जीवों की सहायता से इसमें कृत्रिम तरीकों से बढ़ाकर इसको क्या करता है, इस अपशिष्ट का निपटान किया जाता है, उसको जैव संवर्धन कहते हैं। और बायोपाइलिंग आप लोग जानते होंगे, जिसे खाद बनाने की जो विधि होती है, अपशिष्ट को निपटा के उसको मिट ए, क्या किया जाता है, ढाल के कुछ अदरा उदरा से उसको कचरा को एक जगह ढेर कर दिया जाता है और उसको गला दिया जाता है, वहाँ पे उसको फर्टिलाइज़र बनाया जाता है, उसको बायोफाइलिंग कहते हैं। ठीक है, तो आपसे पूछा गया है कि ठोस अपशिष्ट जब मिट्टी एवं भूमिगत जल में पहुंचकर उसे प्रदूषित कर देता है तो इस प्रक्रिया को लीचिंग कहते हैं। ठीक है, तो आप लोग क्लियर हो गए होंगे दोस्तों।
चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है आपसे कि गैस की भांति किसी ठोस पदार्थ को संपीड़ित नहीं किया जा सकता क्योंकि, सबसे पहले हम संपीड़ित का मतलब समझते हैं। संपीड़ित का मतलब होता है कंप्रेस, कंप्रेस करना, है ना। संपीड़ित का मतलब क्या होता है? कंप्रेस होता है। अब इसमें कह रहा है कि गैस की भांति किसी ठोस पदार्थ को संपीड़ित नहीं किया जा सकता। देखिए गैस को हम लोग संपीड़ित कर सकते हैं, ठीक है। गैस को, अगर गैस कोई बर्तन में रखा हुआ है तो उसको हम लोग चाहें तो उसको इकट्ठा कर, मतलब एक जगह उसको निपटा के जगह, उसको कम जगह में भी रख सकते हैं। लेकिन ठोस और द्रव ये दोनों जो है इसे हम संपीड़ित नहीं कर सकते हैं। चलिए हम इसका एक चीज़ देखते हैं। ठोस क्या होता है? देखिए ठोस जो होता है वो आपस में बहुत, ठोस के जो अणु होते हैं वो आपस में बहुत सटे सटे होते हैं, इसमें स्पेस नहीं होता है। एग्जाम्पल लेते हैं, सपोज कीजिए कि कोई डब्बा में पूरा सामान भरा हुआ है, ठीक है। दुकान से जब हम सामान लाएं तो उसमें बहुत सारा सामान, जो जो सामान आया हमने उसको उसमें डाल दिया। सपोज चीनी भर दिए, पूरा डब्बा हमारा फुल हो गया। अब जो चीनी बच गया, क्या चीनी को दबा के आप उसमें डाल सकते हैं? नहीं डाल सकते हैं, क्योंकि वो पूरा ऑलरेडी जितना उसमें स्पेस लेना था वो ले चुका है। तो वही बात यहाँ पे, इसमें इसके बीच का जो है ना वो इसमें कोई स्पेस नहीं है ठोस में, इसीलिए इसे हम दबा नहीं सकते हैं, संपीड़ित नहीं कर सकते हैं। द्रव में भी ज़्यादा अंतर नहीं होता है ठोस के अपेक्षा, इसीलिए उसको भी संपीड़ित नहीं किया जा सकता है। तो कहा जा सकता है, ऑप्शन के हिसाब से इसे हम कह सकते हैं कि संपीड़न का गुण जो होता है वो केवल और केवल गैस में होता है। इसीलिए इसका आंसर क्या होगा कि ठोस पदार्थ का अंतरा अणुक स्थान अत्यंत कम होता है, ठीक है। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो गया। अब तीन नंबर प्रश्न को देखिए, किसी वस्तु की विशिष्ट ऊष्मा किस पर निर्भर करती है? तो किसी वस्तु की जो विशिष्ट ऊष्मा होती है वो किस पर निर्भर करेगी? तो वो पिंड के द्रव्य पर निर्भर करेगी किसी वस्तु की विशिष्ट ऊष्मा। विशिष्ट ऊष्माधारिता जो होता है इसका मात्रा की अगर हम बात करें तो joule kilogram, joule kilogram per metre per kilo kilometre sorry joule kilogram per kelvin होता है, है ना, पर केल्विन होता है इसका। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा पिंड के द्रव पर यह निर्भर करता है। और हर पदार्थ का विशिष्ट ऊष्मा धारिता अलग अलग होता है, ठीक है, इसीलिए इसका, इस चीज़ को हम कहेंगे कि पिंड के द्रव पर वो निर्भर करता है, इसीलिए वो पिंड के द्रव पर निर्भर करता है। क्यों करता है? क्योंकि विशिष्ट ऊष्मा धारिता जो होता है हर पदार्थ का अलग अलग होता है। चार नंबर प्रश्न देखिए, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना बनाने, संपादन करने और क्रियान्वयन की जिम्मेदारी निम्न में से किसकी है? देखिए महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, जिसको हम लोग मनरेगा के नाम से जानते हैं। सबसे पहले ये नरेगा था। क्या था? नरेगा। इसका पुराना नाम नरेगा था। इसका जो स्थापना हुआ था दोस्तों मनरेगा का इसका जो स्थापना वो पारित किया गया था 2005 में, इस इसे पारित किया गया था 2005 में। लेकिन नरेगा मनरेगा नरेगा से इसका नाम मनरेगा कब पड़ा? 2009 में। मनरेगा महात्मा गांधी इसमें जोड़ दिया गया 2009 में, 2 अक्टूबर गांधी जयंती के दिन से इसमें मनरेगा ये बन के तैयार हो गया, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इसमें जो है वो 100 दिन की रोजगार दी जाती है, 100 दिन का रोजगार दिया जाता है। ऐसे अकुशल लोगों को रोजगार दी, जो अकुशल लोग होते हैं उनको रोजगार दिया जाता है, ठीक है। और जो सूखा सूखा क्षेत्र होता है या फिर अनुसूचित जनजाति का जो क्षेत्र होता है वहाँ पे 150 दिन का काम होता है पूरे साल में। और इसकी एक खास बात है कि इसमें जो रोजगार मिलेगा वो आप आपके आप जहाँ रह रहे हैं उसके आसपास पाँच किलोमीटर के दायरे में ही आप यहाँ पे आपको काम दिया जाएगा। और इसमें एक चीज़ और ख़ास है कि 33 प्रतिशत इसमें महिला होनी चाहिए। कितनी? 33 प्रतिशत इसमें महिला होगी। तो ये समझ गए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना बनाने, संपादन करने और क्रियान्वयन की जिम्मेदारी किसके पास होती है? तो ये होता है किसके पास? ग्राम पंचायत के पास। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। पाँच नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन असत्य है? लार भोजन की अम्लीयता को नष्ट कर उसे उदासीन बनाता है। कथन सत्य है आपका, असत्य पूछा गया है, जो नहीं है वो आपको छांटना है। लार में उपस्थित टाइलिन एंजाइम भोजन में उपस्थित मंड को माल्टोस में परिवर्तित करता है। मल्ड मतलब आपका कह सकते हैं इसको कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, परिवर्तित कर देता है, ये भी सही है। भोजन के में उपस्थित समस्त मंड को पाचन मुख गुहा में ही हो जाता है। आप सभी लोग जानते हैं कि पूरे तरीके से भोजन का पाचन हमारे कहाँ पे होता है? छोटी आंत में होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, ठीक है। तो पूरे पाचन तो यहाँ पे नहीं हो सकता है, हम लोग थोड़े देर के लिए मुंह में रखते हैं, उसको चबाते हैं, ठीक है। तो समस्त तो नहीं होगा, इसलिए आपका ऑप्शन जो है वो सी गलत हो जाएगा। और इसमें तैंतीस प्रतिशत ही मुख में मंड का पाचन होता है, तैंतीस प्रतिशत ही। मेढक तथा व्हेल मछली में लार ग्रंथि नहीं पाया जाता, ये भी सही है। तो असत्य कथन पूछा गया है तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छठा नंबर प्रश्न देखिए, अल्कोहल तथा कार्बोक्सिलिक अम्ल की परस्पर अभिक्रिया के फलस्वरूप जो यौगिक निर्मित होता है उसे क्या कहते हैं? देखिए अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक अम्ल को अगर हम मिलाते हैं, अल्कोहल का फॉर्मूला क्या होता है? C two H five O H, और इसको जब अभिक्रिया करते हैं कार्बोक्सिलिक अम्ल से C H three C double O H, जब इसके साथ अभिक्रिया करते हैं तो जो एस्टर का निर्माण होता है, एस्टर जो बनता है वो कोई भी हो, कोई भी एस्टर का निर्माण हो, वो सब क्या एस्टर कहलाता है। और ये सुगंधित होता है, ये सुगंधित होता है जिसका यूज परफ्यूम में होता है, ठीक है। इसका यूज कहाँ पे होता है? परफ्यूम में होता है, चाहे ये पदार्थ कुछ भी बने। और इसी प्रक्रिया को क्या कहते हैं? एस्टिफिकेशन कहते हैं, एस्टिफिकेशन कहते हैं। तो एस्टर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सातवां नंबर प्रश्न देखिए, किसी असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण। ये जो है सबसे पहले असंतुलित बल, बल दो प्रकार के, एक संतुलित होता है और दूसरा असंतुलित होता है। असंतुलित बल किसे कहते हैं? तो असंतुलित बल वो होता है जो नजर आता है, और सं, और जो संतुलित बल वो होता है जो बल का जो प्रभाव होता है वो नज़र नहीं आता है, बल, बल का जो प्रभाव होता है वो नज़र नहीं आता है। सपोज कीजिए कि आप कहीं खड़े हैं तो ये नज़र नहीं आ रहा है, ठीक है, तो ये नज़र नहीं आना, कोई पिलर है घर में रख, घर में कोई खड़ा है उस पर छत बना हुआ है, तो वो पिलर का जो भार है, पिलर, पिलर पे छत टिका हुआ है, that means ये नज़र नहीं आ रहा है, तो ये सब संतुलित बल का एग्जाम्पल हो जाएगा। तो कहा जा रहा है कि असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण जो होगा F बराबर एम ए है ना, F बराबर क्या होगा, तो F जो होगा वो डायरेक्टर प्रोपोर्शनल किसके होगा, A का होगा। तो कह सकते हैं कि ऑप्शन इसका बी बल के अनुक्रमानुपाती होता है, बल के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। आठ नंबर प्रश्न देखिए, केंद्रीय नियोजित अर्थव्यवस्था में आर्थिक क्रिया पर किसका नियंत्रण होता है? तो केंद्रीय नियोजित अर्थव्यवस्था ये क्या होता है? केंद्रीय नियोजित अर्थव्यवस्था समाजवादी अर्थव्यवस्था को ही केंद्रीय नियोजित अर्थव्यवस्था कहते हैं, समाजवादी जो अर्थव्यवस्था होता है उसी को। और आर्थिक क्रिया चार होता है, पहले ही बताए थे, पहले वाली वीडियो में बताए थे हम आप लोगों को। एक उत्पादन होता है, दूसरा उपयोग होता है, तीसरा आपका निवेश होता है और चौथा आपका विनिमय होता है, विनिमय एक्सचेंज, है ना। ये चार चीज आपका आर्थिक क्रिया होता है। और इसे नियंत्रित कौन करेगा? इस चारों चीज को नियंत्रित कौन करेगा? सरकार करेगा, ना कोई उद्योगपति करेगा, निजी फर्म यानी कि कोई प्राइवेट कंपनी भी नहीं कर सकता है, उपभोक्ता खुद भी नहीं कर सकता है, तो कौन करेगा? सरकार करेगा। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नौ नंबर प्रश्न है कि समानांतर नालिकाओं या सिस्टर्नी, सिस्टर्नी के समूह से बनी संरचना है। देखिए अब ये सिस्टर्नी क्या है, सबसे पहले हम इसे समझते हैं। गोल्जी गोल्जी बॉडी जो होता है हमारे शरीर में, हमारे सेल, हमारे सेल के अंदर जो गोल्जी बॉडी होता है, जब उसे हम लोग क्या करते हैं, माइक्रोस्कोप के द्वारा देखते हैं, तो वो छड़ के गुच्छा जो होता है, छड़ मुड़ा हुआ छड़ जो होता है उसके गुच्छा के अनुसार के जैसा दिखाई देता है। मतलब मुड़ा हुआ छड़ का जो गुच्छा होता है उसके जैसा संरचना इसमें दिखाई देता है, ठीक है।
सेल के अंदर जो गोल्जी काय को देखते हैं तो तो जब उसे देखते हैं तो उसे दो वैज्ञानिक थे, एक वैज्ञानिक का नाम था डॉल्टन और दूसरा का नाम था दूसरा का नाम था फेलिकस। इन दोनों ने इसे सिस्टर्नी नाम दिया। इसी गुच्छा को क्या नाम दिया? सिस्टर्नी नाम दिया। ठीक है, तो ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। और कैमोल गोल्जी उपकरण का नाम किसने दिया? तो कैमेलो गोल्जी जो है वो गोल्जी बॉडी का खोज किए थे, है ना। और गोल्जी बॉडी का काम क्या है? ये सेल के अंदर तीन चीज़ों का ध्यान रख, तो पैकेजिंग करता है, परिवहन भी करता है और श्रावण भी करता है। ये चार तीन चीज़ जो है ये गोल्जी बॉडी का काम है हमारे शरीर में। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न की ओर आइए, दस नंबर। दस नंबर कह रहा है आपसे कि अत्याधुनिक फोटोग्राफी में क्षणदीप्त उत्पन्न करने में किसका प्रयोग किया जाता है? अत्याधुनिक फोटोग्राफी में क्षणदीप्त उत्पन्न करने में किसका प्रयोग किया जाता है? जेनॉन का उपयोग किया जाता है। इसको किसका? जेनॉन का उपयोग किया जाता है। एक्सी से इसको डिनोट करते हैं। अगर हम नियॉन की बात करें तो ये विज्ञापन के लाइटिंग में यानी कि संकेत देने में, संकेत देने वाले लाइट में इसका उपयोग किया जाता है। आर्गन का उपयोग किसमें करते हैं? विद्युत बल्ब में इसका उपयोग होता है। और हीलियम का उपयोग हम लोग वायुयान के टायर में भरने के लिए करते हैं। और एक चीज़ याद रखिएगा कि हीलियम बहुत महंगी गैस होती है, जो कभी नहीं अगर मिलता है तो इसमें इसकी जगह पे नाइट्रोजन का भी इस्तेमाल किया जाता है। तो ऑप्शन आपका जेनॉन इसका करेक्ट आंसर होगा। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि एक शक्तिशाली चुंबक, एक शक्तिशाली चुंबक जो होगा वो क्या होगा? तो एक शक्तिशाली चुंबक केवल लोहा एवं उनकी मिश्र धातुओं को आकर्षित करता है, किंतु किसी को प्रतिकर्षित नहीं करता है। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन सी इसका मतलब कोई जो कोई जो भी चुंबक होगा वो क्या करेगा? शक्तिशाली चुंबक लोहा और लोहा के मिश्र धातु या फिर लौह चुंबकीय पदार्थ को आकर्षित करता है, प्रतिकर्षित नहीं करता है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट है। बारह नंबर को देखिए, यदि सकल राजकोषीय घाटे में से ब्याज भुगतान को निकाल दिया जाए तो अवशेष को कहा जाएगा। तो अवशेष को सकल प्राथमिक घाटा कहा जाएगा। यदि सकल राजकोषीय घाटे में से ब्याज भुगतान को निकाल दिया जाता है तो उसे सकल प्राथमिक घाटा कहा जाता है। तेरह नंबर प्रश्न है, ऑर्निथिक चक्र किसके संश्लेषण से संबंधित है? तो ऑर्निथिक चक्र जो है ये संबंधित है आपका किससे? यूरिया। ये क्या है समझिए, ऑर्निथिक चक्र का संबंध आपके पक्षी वर्ग के जीवों से है। किससे? पक्षी वर्ग के जो जीव हैं इससे संबंधित है। ठीक है, और पक्षी में जो उत्सर्जन की प्रक्रिया से संबंधित है, ये पक्षी में भी उत्सर्जन की क्रिया से संबंधित है ये जो आपका है ऑर्निथिक चक्र। और इससे क्या होता है, यही जो है इसके इससे यूरिया का उत्पादन होता है और ये फिर यूरिक एसिड में बदल जाता है। तो यूरिया इसका करेक्ट आंसर होगा।
चौदह नंबर प्रश्न है कि वह गुण जिसके कारण एक ही तत्व कई रूपों में पाया जाता है, क्या कहलाता है? देखिए, एक व्यक्ति का अगर कई रूप होता है या फिर एक चीज़ का कोई अलग अलग रूप होता है, उसको अपरूपता कहते हैं। कार्बन का जैसे क्या क्या हो जाएगा, कोयला हो जाएगा, कोक हो जाएगा, उस तरीके से तो इसका अपरूपता कहा जाता है। तो इसका कोई एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं है। प्रकाश में ध्रुवण की घटना से यह सिद्ध होता है कि प्रकाश तरंगे हैं। अब देखिए, प्रकाश में जो ध्रुवण की घटना होती है उससे यह पता चलता है कि प्रकाश क्या है, अनुदैर्ध्य है या फिर अनुप्रस्थ है। तो इस प्रश्न का आंसर होगा कि प्रकाश अनुप्रस्थ है। अनुदैर्ध्य जो होता है ये ध्वनि में होता है, अनुदैर्ध्य ध्वनि में होता है, ठीक है। तो इस प्रश्न का आंसर आपका सी हो जाएगा। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा नगद आरक्षण अनुपात, जिसको सी आर आर कहते हैं, को बढ़ाने पर निम्न में से क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसको बढ़ाने पर मुद्रा आपूर्ति घट जाती है। अगर यहाँ घटेगा तो यहाँ बढ़ जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा कि अगर हम भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा सी आर आर का जो रेशियो उसको बढ़ाते हैं तो उस पर प्रभाव जो पड़ता है वो मुद्रा आपूर्ति घट जाती है। सत्रह नंबर प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन निम्न ताप को प्रतिस्थापित करता है? तो निम्न ताप को प्रतिस्थापित करने वाला जो हार्मोन है वो हार्मोन आपका हो जाएगा जिब्रेलिन्स। जिब्रेलिन्स ये जो है क्या करता है कि ठंडे क्षेत्रों में जो उगने वाले पौधे होते हैं उसको बढ़ाने का काम, बचाने का काम करता है जिब्रेलिन्स। और ये हार्मोन जो है कृत्रिम तरीके से कवक से प्राप्त भी किया जाता है। जो कृत्रिम तरीके से जो कवक से जो प्राप्त किया जाता है वो कवक कौन सा होता है? फ्यूजेरी, फ्यूजेरियम नामक एक कवक होता है, उससे भी जिब्रेलिन नामक हार्मोन को प्राप्त किया जाता है, इस कवक से भी कृत्रिम तरीके से, ठीक है। वैसे तो पौधे में ये पाया ही जाता है, लेकिन कृत्रिम तरीके से अगर चाहिए होता है तो फ्यूजेरियम नामक एक कवक होता है, उससे इसे प्राप्त किया जाता है जिब्रेलिन से। और ये जिब्रेलिन्स हार्मोन जो है ये फलों के साइज को भी बढ़ाने में मदद करता है। इसका अगर सुई लगा दिया जाता है तो फलों का साइज बढ़ जाता है, ठीक है। फल हो, सब्जी हो, कुछ भी हो तो उसका साइज बढ़ जाता है। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। अठारह नंबर प्रश्न है कि सामित इस्पात क्यूचिंग स्टील को गर्म करके धीरे धीरे ठंडा होने दिया जाए तो इस्पात लचीला तथा कम भंगुर हो जाता है, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? चलिए एक चीज समझते हैं। इस्पात, इस्पात क्या होता है? लोहा और कार्बन का मिश्र धातु होता है, यानी कि लोहा और कार्बन मिलके क्या बनता है? इस्पात का निर्माण होता है, ठीक है। चलिए अब इससे पहले एक कलर इसका चेंज करते हैं।
ठीक है, अब देखिए इस्पात जो होता है सबसे पहले दो तरीके से होता है। इस्पात कितना होता है? दो तरीके का इस्पात होता है, एक तो कठोर हो जाएगा और दूसरा नरम हो जाएगा। कठोर जो होता है इसमें कार्बन की जो मात्रा होती है वो 0.5 से लेके 1.5 प्रतिशत तक इसमें कार्बन की मात्रा होती है कठोर इस्पात में। वही नरम इस्पात में जो होता है कार्बन की मात्रा वो 0.1 से लेके 0.4 प्रतिशत तक होता है नरम नरम इस्पात में। ठीक है, इतना तक तो समझ गए, क्लियर है। अब देखिए आगे दिया हुआ है कि इसमें आपसे समित इस्पात के बारे में पूछा गया है। तो कठोर इस्पात को जब कठोर इस्पात को और कठोर कठोर इस्पात को और कठोर करने के लिए, ठीक है, कठोर इस्पात को और कठोर करने के लिए 1125 केल्विन पर उसको गर्म करके एकाएक पानी में डाल दिया जाता है। ठीक है, एकाएक उसको पानी में डाल दिया जाता है तो उसको क्या कहते हैं? समित इस्पात कहा जाता है, उसी को समित इस्पात कहा जाता है। तो ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन आपका बी करेक्ट हो जाएगा, टेम्परी। क्या कहेंगे उसको? इस प्रक्रिया को टेम्परी कहा जाता है। ये जो प्रक्रिया हुआ इस प्रक्रिया को टेम्परी कहते हैं। अनिलीकरण क्या होता है? तो अनिलीकरण वो होता है जब किसी भी लोहा को रक्त रक्त के तरह एकदम लाल करके गर्म किया जाता है एकदम, और जब गर्म हो जाता है तो उसको धीरे धीरे ठंडा किया जाता है। और ये भी एक नरम, इस, इससे क्या होता है कि लोहा को नरम बनाया जाता है, इससे होता है कि नरमता आती है इसमें, और इस विधि को अनिलीकरण कहते हैं। तो ऑप्शन आपका ये समझ गए और टेम्परी समझ गए। अब अगला देखिए प्रश्न नंबर 19, नज़दीक आती रेलगाड़ी की सीटे की आवाज़, सॉरी, नज़दीक आती रेलगाड़ी की सीटी की आवाज़ बढ़ती जाती है, जबकि दूर जाने पर रेलगाड़ी के लिए वह घटती जाती है। यह घटना उदाहरण किसका है? डॉपलर का प्रभाव का। डॉपलर का प्रभाव में आप आवृत्ति का उतार और चढ़ाव जो है वो डॉपलर का प्रभाव करता है। तो इस प्रश्न का आंसर आपका डी करेक्ट है। ऐसी विदेशी मुद्रा जिसमें शीघ्र पलायन कर जाने की प्रवृत्ति हो वह क्या कहलाती है? तो कोई भी विदेशी करेंसी, कोई भी विदेशी मुद्रा जो होगा जिसमें शीघ्र पलायन करने की प्रवृत्ति होती है उसको गर्म मुद्रा कहते हैं। कैसी मुद्रा है ये? गर्म मुद्रा है। दुर्लभ मुद्रा क्या होती है? तो मांग की तुलना में अगर पूर्ति कम होता है तो उसको क्या कहते हैं? दुर्लभ मुद्रा। और ये विकसित देश की मुद्रा होती है दुर्लभ मुद्रा। ठीक है, और सुलभ मुद्रा हमारे भारत की सुलभ मुद्रा है। तो ये भी प्रश्न अगर पूछा जाए कि भारत की कैसी मुद्रा है तो सुलभ मुद्रा है। तो ऑप्शन आपका डी करेक्ट हो गया। अगला है क्रॉसिंग ओवर की क्रिया कब संपन्न होती है? तो क्रॉसिंग ओवर की जो प्रक्रिया है वो पैकेट टीन में संपन्न होती है। कब? पैकेट टीन में संपन्न होती है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। बाईस नंबर प्रश्न है कि कवक के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? कवक यूकैरियोटिक जीव है, सही है। इनमें जनन बीजाणुओं द्वारा होता है, क्या ये भी सही है? कथन आपको सत्य नहीं है वो ढूंढना है, ये सत्य है।
अगला कह रहा है कि इनका शरीर हाइफी का बना होता है, ये भी सही है। कवक की भित्ति पेक्टोसेलुलोज की बनी होती है, ये गलत है। कवक की जो शरीर होती है वो काइटिन, काइटिन और हेमीसेलुलोज की बनी होती है, हेमीसेलुलोज, काइटिन और हेमीसेलुलोज की बनी होती है। तो ऑप्शन डी इसका सत्य हो जाएगा, क्योंकि इसमें से पूछा गया सत्य नहीं है, तो डी करेक्ट है। अगला प्रश्न है कि विकास की दृष्टि से प्रथम स्थलीय पौधा कौन है जिनमें जाइलम तथा फ्लोएम ऊतक पाया जाता है? तो देखिए विकास की दृष्टि से पूछा गया है, तो विकास की दृष्टि से उद्भव होने वाला अगर पूछा जाता तो वो थैलोफाइटा होता, लेकिन पूछा जा रहा है कि विकास की दृष्टि से प्रथम स्थलीय पौधा तो वो ब्रायोफाइटा हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। केशाकर्षण से नली, केशाकर्षण से नली में द्रव चढ़ेगा यदि स्पर्श कोण क्या होगा, न्यून कोण होगा तब। ऑप्शन इसका एक करेक्ट आंसर है। 25 नंबर प्रश्न है कि स्वचालित कलाई घड़ियों में ऊर्जा मिलती है, तो स्वचालित कलाई घड़ी में जो ऊर्जा मिलती है वो हमारे हाथ के विभिन्न संचालन से मिलती है। आगे देखते हैं 26 नंबर प्रश्न, तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनकी परमाणु संख्या के आवर्त फलन होते हैं, यह नियम किसने प्रतिपादित किया है? तो ये नियम जो प्रतिपादित किए हैं वो कौन थे? तो ये नियम प्रतिपादित करने वाले आपके मोसले हो जाएंगे। कौन? तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनकी परमाणु संख्या के आवर्त फलन होते हैं, यह नियम को मोसले ने दिया था। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। 27 नंबर प्रश्न है कि एक आयनिक बंधन बनता है जब, तो एक आयनिक बंध कब बनेगा? जब एक धातु तत्व का संयोग अधातु तत्व से होता है तब। एक धातु तत्व और उस संयोग किसके साथ होता है? अधातु के साथ, तब वो क्या बनता है? आयनिक बंधन का निर्माण करता है। 28 नंबर प्रश्न है, सेबेसियस ग्रंथियां कहाँ पाई जाती है? सेबेसियस ग्रंथियां जो होता है ये आपका पाया जाएगा स्तनियों की त्वचा के डर्मिस में। देखिए सबसे पहला हम लोगों के त्वचा में जो लेयर होता है वो पहला होता है एपिडर्मिस और दूसरा होता है, दूसरा लेयर होता है डर्मिस। एपिडर्मिस जहाँ से पसीना वगैरह निकलता है वो एपिडर्मिस से आता है। और स्तनी त्वचा के डर्मिस, पूछा जा रहा है कि सेबेसियस ग्रंथि कहाँ पाई जाती है, तो सेबेसियस ग्रंथि जो है वो त्वचा के डर्मिस में पाई जाती है, सेकेंड लेयर में पाई जाती है। ठीक है, उच्च तापक्रम पर किसी जंतु की प्रसुप्ति को कहते हैं, तो उच्च तापक्रम पर किसी जंतु की जो प्रसुप्ति होती है उसको क्या कहा जाता है? तो उसको एरिटवेशन कहते हैं, एरिटेवेशन कहते हैं। हाइपरनेशन कब होगा? जब निम्न ताप पर होगा उसको हाइपरनेशन कहेंगे। निम्न ताप पर हाइपरनेशन और उच्च ताप पर एरिटेवेशन, एरिटवेशन।
अब तीस नंबर प्रश्न देखिए, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। यहाँ पे आपको एक तरफ विटामिन दिया हुआ है, एक तरफ हीनता से मतलब कमी से होने वाला रोग दिया हुआ है, इसे आपको मैच करना है। तो रेटिनॉल, रेटिनॉल की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? तो वो आपका है नेत्र सूख कर लाल होना। टोकोफेरॉल, टोकोफेरॉल का हो जाएगा बाध्यता, जिसको बाजपन बोलते हैं। साइनोकोबालामिन की कमी से होने वाला रोग घातक रक्त अल्पता है और पायरिडॉक्सिन की कमी से होने वाला रोग मानसिक व्याधि है। तो तीन चार एक दो, तीन तीन चार एक दो, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। आगे आइए इकतीस नंबर प्रश्न, अब आपका यहाँ से हिस्ट्री है। हड़प्पा सभ्यता के किस स्थल से अड़तीस नर कंकाल के अवशेष मिला है? ऑप्शन है Kot Diji, option B Amri, C Mohenjodaro, D में है चन्हुदड़ो। चलिए ये चारों जो आप ऑप्शन देख रहे हैं ये चारों अभी कहाँ पे है? सभी पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। सभी जो है ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में सिंधु नदी के तट पर है, ठीक है। और जिसमें कि कोट दीजी की अगर हम बात करें तो कोट दीजी के जो खोद करता है वो फजल अहमद खां है। कोट दीजी के फजल। मोहनजोदड़ो के कौन हो जाएंगे? तो मोहनजोदड़ो के राखालाल दास बनर्जी है, सभी लोग जानते हैं। आमरी के कौन है? तो आमरी की अगर हम बात करें तो एम जी मजुमदार हैं आमरी के, ठीक है। और मोहनजोदड़ो राखालाल दास बनर्जी इसका बता ही दिए हैं। और चन्हुदड़ो के कौन है? तो चन्हुदड़ो के अनरेस्ट, अनरेस्ट मैके जो है ये चन्हुदड़ो के हैं, ठीक है। तो इस अब तो सभी खोजकर्ता के नाम जान गए। अब पूछा जा रहा है कि हड़प्पा सभ्यता में किस स्थल से अड़तीस नर कंकाल, मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या होता है? मृतकों का टीला। तो जब भी नर कंकाल की बात हो ना तो ये आप मोहनजोदड़ो आंख बंद करके आंसर टिक कर सकते हैं। तो अड़तीस नर कंकाल का जो सब अवशेष मिला है वो मोहनजोदड़ो से एक साथ मिला है, तो ऑप्शन इसका सी करेक्ट आंसर है। इनमें से कौन सा शासक हर्यक वंश से संबंधित नहीं है? तो हर्यक वंश सभी लोग जानते हैं कि मगध साम्राज्य पे कई वंश का शासन था, जिसमें कि सबसे पहला हर्यक वंश था। हर्यक वंश के बाद आया शिशुनाग वंश, फिर आया नंद वंश, फिर इसी तरह से आगे बढ़ता गया। जिसमें कि हर्यक वंश में आपसे पूछा जा रहा है कि इसमें से बिंबिसार भी था, कालाशोक था। हर्यक वंश का पुत्र कालाशोक, फिर कालाशोक का अजा सॉरी उदयन था। और आपसे पूछा जा रहा है कि इसके बारे में, कालाशोक के बारे में, सॉरी कालाशोक बिंबिसार का पुत्र कौन था? अजातशत्रु था, और अजातशत्रु का उदयन था। तो कालाशोक जो था ये कौन था? तो कालाशोक आपका हो जाएगा, ये हर्यक वंश से संबंधित नहीं था, ये शिशुनाग वंश से संबंधित था। कालाशोक शिशुनाग वंश से संबंधित था और इसको काकवर्ण भी कहा जाता है, काकवर्ण के नाम से भी कालाशोक को जाना जाता है। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा क्योंकि संबंधित नहीं है, प्रश्न ये पूछा गया है। तो बिंबिसार, अजातशत्रु, उदयन सभी का संबंध हर्यक वंश से है, कालाशोक शिशुनाग वंश से है।
अब आते हैं तैंतीस नंबर, बौद्ध धर्म के किस ग्रंथ में मगध के राजाओं की क्रमबद्ध सूची मिलती है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, महावंश। तो बौद्ध धर्म में तो इस प्रश्न का आंसर महावंश हो जाएगा। अगर हम बात करें मिलिंद पन्हों का, तो मिलिंद पन्हों में नाग, नागसेन, ये नागसेन इसके जो है संकलन करता है मिलिंद पन्हों के, और इसी में नागसेन और मिनांडर के वार्तालाप भी इसमें वर्णन किया गया है। मिलिंद पन्हों में क्या है, नागसेन और मिनांडर के बीच की जो वार्तालाप है उसमें इसको संकलन किया गया, और इसके संकलनकर्ता कौन है, नागसेन खुद है। ठीक है, तो मिलिंद पन्हो आपका ये इधर हो गया, ऑप्शन ए समझ गए। अब हम बात करते हैं जातक। जातक में क्या है, बुद्ध के पुनर्जन्म की कथा है जातक। ठीक है, और महावंश इसमें क्या है कि बौद्ध धर्म के ग्रंथ में मगध के राजाओं की क्रमबद्ध सूची महावंश में मिलती है, तो ऑप्शन इसका सी करेक्ट आंसर हो गया। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि खरोष्टी लिपि लिखी जाती है, तो खरोष्टी लिपि जो है वो दाएं से बाईं ओर लिखी जाती है, दाएं से बाईं ओर खरोष्टी लिपि को लिखा जाता है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। पैंतीस नंबर प्रश्न है कि कनिष्क की पहली राजधानी थी। देखिए कनिष्क की अगर हम बात करें तो कुषाण वंश से संबंधित है, है ना। इस प्रश्न का आंसर आपका पेशावर हो जाएगा। अब हम समझाते हैं इसके बारे में। कुषाण वंश से संबंधित है कनिष्क। कनिष्क जो है अठहत्तर ईसा पूर्व में गद्दी पर बैठा था, 78 ईसा पूर्व में, इस ईस्वी में, ठीक है। उसके बाद वो इसके गद्दी पर बैठने के उपलक्ष्य में उसने एक शक संवत नामक शक संवत का शुरुआत किया था, शक संवत का शुरुआत किया था जो काफ़ी बार एग्जाम में आता भी है। 78 ईस्वी में शक संवत का शुरुआत किया था। और इसकी दो राजधानी थी, इसकी दो राजधानी थी। एक पहली राजधानी इसकी जो थी वो पेशावर थी। पहली राजधानी कहाँ थी? पेशावर, जिसको कि पुरुषपुर भी कहते हैं, पेशावर को पुरुषपुर के नाम से भी जाना जाता है। और दूसरी राजधानी इसकी मथुरा थी। ठीक है, तो पहला और दूसरा तो ये हो जाता है, लेकिन कभी-कभी प्रश्न ये पूछा जाता है राजनीतिक और सांस्कृतिक पूछा जाएगा। तो राजनीतिक अगर पूछे तो राजनीतिक में पेशावर हो जाएगा, और धार्मिक अगर पूछे, सांस्कृतिक अगर पूछे तो वो आपका हो जाएगा मथुरा। ठीक है, तो इस प्रश्न का आंसर आपसे पूछा पहली राजधानी, तो पेशावर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और मूर्ति कला और गंधार कला इसी के समय में, ये मतलब कला का जो मतलब शुरुआत हुआ था वो कनिष्क के समय में ही सबसे पहले हुआ था। ठीक है, अगला देखते हैं छत्तीस नंबर प्रश्न, गंधार कला के संबंध में। देखिए अभी बताए हैं कि दोनों कला इसके शुरू हुआ था, एक गंधार कला था और एक मूर्ति कला था। और इसके समय की जो मूर्ति की खास बात थी वो खास बात ये थी कि जो भी मूर्ति ये बनाया जाता था उस समय में, वो मूर्ति एकदम मतलब रियलिटी को शो करता था। जो चीज़ चल रहा है वो गलत सही जो भी होता है वो दिखाया जाता था उस मूर्ति में। जैसे गौतम बुद्ध की बहुत सारी मूर्ति आप शयन मुद्रा में देखे होंगे, योग मुद्रा में देखे होंगे, महापरिनिर्वाण टाइप का जो मुद्रा सब वो सब देखे होंगे।
तो ये सारी जो मूर्ति बनती थी वो गंधार कला की मूर्ति हुआ करती थी। तो उसके अकॉर्डिंग अगर आंसर को हम देखें तो गंधार कला के अंतर्गत मूर्तियों की आकृति को सर्वथा दिखाने का प्रयास किया गया, सर्वथा यथार्थ, यहाँ पे छुटा हुआ है यथार्थ, तो ये भी आपका सही है। गंधार कला शैली की उत्पत्ति का स्रोत एशिया माइनर तथा हेलेनिस्टिक कला थी, ये भी सही है। बुद्ध की मूर्ति ध्यान मुद्रा अवस्था में है, गंधार शैली की देन है, ये भी सही है। तो ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा क्योंकि गंधार कला, गंधार कला के संबंध में ये तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। सैंतीस नंबर प्रश्न है कि गुप्तकालीन आर्थिक व्यवस्था का मुख्य आधार क्या था। देखिए उस समय सबसे ज़्यादा अगर किसी चीज़ की आर्थिक की व्यवस्था की अगर जरूरत होती थी तो उस टाइम कृषि सबसे फेमस था, ठीक है। तो कृषि पे ज़्यादा फोकस किया जाता था और कृषि से जो टैक्स वगैरह वसूला जाता था वही उसका मुख्य आधार, मुख्य अर्थ आर्थिक व्यवस्था हुआ करता था। तो कृषि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि मदुरई विजयम नामक पुस्तक के लेखक हैं। तो मदुरई विजयम नामक जो पुस्तक है, सबसे पहले इसको हम बाद में समझते हैं कि इसके लेखक कौन है। सबसे पहले ये समझते हैं। विजयनगर के बारे में आप लोगों ने हिस्ट्री में पढ़ा होगा, विजयनगर के बारे में। इसके संस्थापक दो भाई थे, एक थे हरिहर और दूसरा का नाम था बुक्का, जिसको बुक्का प्रथम के नाम से भी जाना जाता है, बुक्का, ठीक है। ये दोनों भाई विजयनगर के संस्थापक थे, हरिहर और बुक्का। बुक्का जो है, बुक्का ये मदुरई का सैन्य अभियान जो म, म, एक मिनट, मदुरई का जो सैन्य अभियान हुआ था उसका जो पुत्र कंपन था, किसका? बुक्का का पुत्र था कंपन, बुक्का के पुत्र का नाम था कंपन, इसके नेतृत्व में इसने लड़ा था, ठीक है। इसके नेतृत्व में इसने मदुरई का सैन्य अभियान को लड़ा था, ठीक है। और इसी अभियान में कंपन की जीत, कंपन की जीत हुई थी। और जीत, जीत कहने का मतलब कि बुक्का का विजय हुआ था और कंपन की जो है वो मृत्यु हो गई थी। इसी में क्या हो गया था कि कंपन की मृत्यु हो गई थी, एक मिनट सॉरी, जीत हुई थी विजय के उपलक्ष्य में, मृत्यु नहीं हुई थी, सॉरी मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था। विजय की मृत्यु, कंपन की जीत हुई थी, यानी कि बुक्का प्रथम की ही जीत हुई, उसका बेटा ही तो था वो, इसलिए बुक्का की ही जीत हुई या फिर कंपन की जीत हुई, जो भी कहें दोनों बात एक ही है। इसी जीत के उपलक्ष्य में बुक्का की जो, बुक्का की जो पत्नी थी जिनका नाम गंगा देवी था, उन्होंने मदुरई विजयम नामक पुस्तक की रचना की थी, ठीक है, समझ गए होंगे। विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक हरिहर और बुक्का, बुक्का प्रथम जो थे वो बुक्का प्रथम के बेटे कंपन के नेतृत्व में उसने, बुक्का ने मदुरई विजय अभियान शुरू किया था, सैन्य अभियान शुरू किया था, जिसमें कि उसकी विजय हो गई थी। और विजय होने के उपलक्ष्य में उसकी माता जो थी कंपन की, यानी कि बुक्का प्रथम की जो बीबी थी गंगा देवी, उसने इस बुक की रचना की थी मदुरई विजयम की, ठीक है। अगला प्रश्न आता है विजयनगर साम्राज्य के काल में महिलाओं की भूमिका थी। तो क्या विजयनगर साम्राज्य का जब हम अध्ययन किए हैं उसमें देखे हैं सती प्रथा वगैरह या फिर महिला के ऊपर कोई आरोप वगैरह देखे हैं? नहीं था, बिल्कुल नहीं था। तो आपसे पूछा जा रहा, महिलाओं को बहुत मतलब महिलाओं को उस टाइम बहुत अच्छा से मतलब रखा जाता था। महिलाओं हर चीज़ में भाग ले सकती थी, मल्लयुद्ध में भाग ले सकती थी, अंगरक्षक या पहरेदार बन सकती थी, राजा के कार्य में हिस्सा ले सकती थी। तो इसके लिए ऑप्शन आपका जो करेक्ट हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा डी, ठीक है। राजा के कार्य को लिखना, मल्लयुद्ध में भाग लेना, अंगरक्षक या पहरेदार बनना, विजयनगर साम्राज्य की महिलाओं की ये भूमिका थी। भूमि कर का हिसाब रखने वाला सल्तनत कालीन अधिकारी थे। तो जो भूमि कर का हिसाब रखते थे वो सल्तनत कालीन में जो अधिकारी थे वो कारकुन थे, कारकुन थे। इनका नाम क्या था? कार, इस पद को कारकुन कहा जाता था, ठीक है। अगर हम बात करें सहाना एपिल, सहाना एपिल ये हाथी क्या किसका था? हाथी सेना का प्रमुख हुआ करता था। हाथी सेना का प्रमुख सहाना एपिल हुआ करता था। अमीर ए आखुर अश्व, अश्व स्थल का प्रधान होता था। अश्व मतलब घोड़ा के जगह जहाँ घोड़ा रहता था उसका प्रधान होता था अमीर ए आखुर। वकील ए दर, ये जो था वकील ए दर, ये सुल्तान के घरेलू विभाग का प्रधान हुआ करता था वकील ए दर। तो सभी समझ गए कारकुन क्या था? तो ये भूमि कर का हिसाब रखने वाला था सल्तनत कालीन में। इकतालीस नंबर प्रश्न है, असत्य युग्मों को पहचाने। शासक एक तरफ है और एक तरफ स्थापत्य कला दिया हुआ है, देखना है कि कौन सा असत्य है। तो बलबन ने लाल महल बनवाया, करेक्ट है। गयासुद्दीन तुगलक ने तुगलकाबाद का निर्माण करवाया। मोहम्मद बिन तुगलक सुल्तानगढ़ी का मकबरा, ये जो है ना आपका वो गलत है। और इल्तुतमिश गंधक की बावली, ये सभी जो आप देख रहे हैं लाल महल, तुगलकाबाद, सुल्तानगढ़ी मकबरा, गंधक महल, सभी दिल्ली में है, सभी दिल्ली में है। लेकिन आपको असत्य युग्म चुनना है तो सी आपका असत्य है, क्योंकि सुल्तानगढ़ी का मकबरा मोहम्मद बिन तुगलक ने नहीं, इल्तुतमिश ने बनवाया था। और कैसे बनवाया था देखिए, इल्तुतमिश जो था, इल्तुतमिश का पुत्र था नसरुद्दीन मोहम्मद, इल्तुतमिश का पुत्र था नसरुद्दीन मोहम्मद। और इल्तुतमिश के समय ही मंगोल का आक्रमण हुआ था और मंगोल के आक्रमण के समय में नसरुद्दीन मोहम्मद जो है वो मारा गया था, ठीक है। और जब ये मारा गया था तो इसके मर जाने के बाद इसके जो इल्तुतमिश जो इसके पिता थे, इन्होंने उसकी याद में इस सुल्तानगढ़ी मकबरा का निर्माण करवाया था। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। इनमें से कौन सी रचनाएं सूरदास की नहीं है? साहित्य लहरी, सुर, सुरसार, सुरसरावली, सुरसागर और दोहावली। तो दोहावली जो है ये सूरदास की नहीं है बल्कि तुलसीदास की है। सूरसागर किसकी है? तुलसीदास की। दोहावली जो है ये तुलसीदास की रचना है और तुलसीदास जो थे वो सगुन संत थे। अगला प्रश्न देखिएगा, अकबर के काल में रचित पहली पुस्तक थी। अब देखिए अकबर के द्वारा वैसे रच, अकबर के समय में रचित पुस्तक बहुत सारी थी, लेकिन पूछ रहा है कि अकबर के काल पर रचित, अक, अकबर के काल पर रचित पहली पुस्तक। तो सबसे पहले ये समझिए, उस पुस्तक का नाम था आपका आ, हाँ, इस प्रश्न का आंसर आपका हो जाएगा नाइफस उल मासिर। नाइफस उल मासिर जिसके लेखक काजविनी थे। कौन थे इसके रचयिता? काजविनी थे, काजविनी इसके रचयिता थे, ठीक है, नाइफस उल मासिर। तो यही इसका आंसर है कि अकबर के काल में रचित पहली पुस्तक नाइफस उल मासिर थी, जिसके रचयिता कौन थे? काजविनी थे। अगर हम बात करें कि अब्बास, ये, ये जो है अगला पुस्तक है आपका तोहफा ए अकबर शाही, इसके रचयिता अब्बास खास शेरखानी है, शेरखानी थे। उसके बाद है तारीख शाही। तारीख शाही अहमद अहमदगार का है, किसका है? अहमद यार, यादगार का है। और तारीफ ए अकबरी जो है ये आरिफ गंत, आरिफ की है। आरिफ एक लेखक हैं जो इन्होंने इस पुस्तक को लिखा है, तारीख ए अकबरी। तो नाइफस उल मासिर किसकी रचना है? नाइफस उल मासिर किसकी रचना है? काजविनी की रचना है और ये अकबर के काल में रचित पहली पुस्तक थी, ठीक है। तो ऑप्शन इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब प्रश्न आता है कि शाहजहां ने पुर्तगालियों से हुगली कब छीना था? तो शाहजहां ने पुर्तगालियों से जो हुगली को छीना था वो 1632 में छीना था। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। बंगाल में पहला प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना किसने किया था? तो बंगाल में पहला प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना जो किया था वह स्थापना करने वाला था विलियम कैरी। विलियम कैरी। इस प्रश्न का आंसर आपका ए हो जाएगा। डुबले कौन था? सहायक संधि के जन्मदाता डुबले को कहा जाता है। और कोलवर्ट जो था ये लुई चौदहवां का प्रधानमंत्री था। लुई चौदहवां का प्रधानमंत्री था कौन? कोलवर्ट। और फ्रांसीसी कैरो ये जो था इसे इसने सूरत में फर्स्ट कारखाना स्थापना करवाया था फ्रांसीसी कैरो ने। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, सालवाई की संधि कब हुआ था? देखिए सबसे पहले सालवाई की संधि से समझने से पहले एक चीज समझते हैं कि जो फर्स्ट आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था, फर्स्ट आंग्ल मराठा युद्ध ये 1775 से लेके सत्रह सौ बिरासी तक चला था, ठीक है। और इस युद्ध का जो समापन हुआ था वो सालवाई की संधि से हुआ था। तो समापन कब हुआ? सत्रह सौ बिरासी में हुआ। तो ऑप्शन इसका एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। और सलवा देखिए आंग्ल जहाँ पे लगा हो ना, आंग्ल का मतलब अंग्रेज होगा, ठीक है, तो ये याद रखिएगा, अंग्रेज और मराठा के बीच हुआ था। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, रैयतवारी व्यवस्था सर्वप्रथम किसने लागू किया था? रैयतवारी व्यवस्था को सर्वप्रथम लागू करने वाला था वो कर्ण रीड था। रीड होगा यहाँ पर, होगा, कर्ण लीड था, ठीक है। मद्रास में सत्रह सौ बिरानवे में सबसे पहले बारह महल में इसे लगाया गया था रैयतवारी व्यवस्था को, मद्रास में सबसे पहले, ठीक है। अगर हम बात करें मैकेंजी की तो महलवाड़ी व्यवस्था इसके द्वारा लागू किया गया था। कर्णवालिस के समय में अस्थायी बंदोबस्त, अस्थायी बंदोबस्त कर्णवालिस से संबंधित है, ठीक है। और वारेन हेस्टिंग्स से संबंधित जिसको हम लोग फार्मेसी सिस्टम भी बोलते हैं, या फिर दस वर्षीय व्यवस्था हो या फिर इजारीदारी प्रथा हो, इसे ये वारेन हेस्टिंग्स ने लगाया था। तो फार्मिंग सिस्टम, दस वर्षीय व्यवस्था और इजारी, इजारेदारी प्रथा, ये तीनों एक ही है। और इस तीनों को लगाने, तीनों मतलब तीनों नाम एक ही है, सॉरी एक ही चीज़ का नाम अलग अलग है, और इसको जो लगाया था वो वारेन हेस्टिंग्स था। तो ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। असत्य युग्म पर विचार कीजिए। चलिए देखते हैं। बॉम्बे एसोसिएशन, बॉम्बे एसोसिएशन का स्थापना दादा भाई नौरोजी ने अठारह सौ बावन में किया था, ठीक है, ये करेक्ट है। भारत संघ का स्थापना सुरेंद्रनाथ बनर्जी इन्होंने किया था, कब किया था? अठारह सौ छिहत्तर में, ये भी सही है। अगला है जमींदारी एसोसिएशन सत्येंद्रनाथ टैगोर, ये सत्येंद्रनाथ नहीं होगा, द्वारिकानाथ होगा। द्वारिकानाथ जो थे, द्वारिकानाथ टैगोर जो जमींदारी एसोसिएशन का स्थापना किए थे 1838 में, कब? 1838 में। और एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल का स्थापना विलियम्स जोन्स ने सत्रह सौ चौरासी में किया था, ठीक है। तो आपका ऑप्शन सी जो है वो असत्य हो जाएगा। आगे देखिए, असहयोग आंदोलन वापस लेते समय भारत के वाइसराय थे। तो जब असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन की शुरुआत जो है वो 1 अगस्त 1920 को हुआ था, ठीक है, और इसे वापस लिया गया था 12 फरवरी, 12 फरवरी 1922 को इसे वापस लिया गया था। और उस समय जो असहयोग आंदोलन के समय जो भारत के वाइसराय थे वो लॉर्ड रीडिंग थे। कौन? लॉर्ड रीडिंग थे, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, गांधी प्रथम बार किस भारतीय, किस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में भाग लिए थे? देखिए प्रथम बार जो वो भाग लिए थे, अगर ऐसा क्वेश्चन होता तो कोलकाता होता, लेकिन आंसर यहाँ पे नहीं है और इस आंसर में से आपको छांटना है तो वो लखनऊ अधिवेशन होगा, ठीक है। गांधी जी प्रथम बार लखनऊ अधिवेशन में यहाँ पे राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन में भाग लिए थे। इसकी लंबी कहानी है, आप लोग हिस्ट्री में से पढ़ के देखिएगा, पता चलेगा। भारत के राष्ट्रपति के उम्मीदवार के प्रस्ताव का अनुसमर्थन किया जाना चाहिए कम से कम 50 निर्वाचकों के द्वारा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। देखिए राष्ट्रपति के चुनाव में जो भाग लेने वाले प्रस्तावक और अनुमोदक जो व्यक्ति होंगे वही प्रस्तावक भी होंगे और वो अनुमोदक भी होंगे, ठीक है। जो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेंगे वही, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। सर्वसम्मति से निर्वाचित भारत के राष्ट्रपति थे, तो सर्वसम्मति से जो निर्वाचित भारत के राष्ट्रपति थे वो राष्ट्रपति कौन थे?
N Sanjiva Reddy. Option C इसका करेक्ट आंसर है। ज्ञानी जैल सिंह के बारे में अगर हम बात करें तो ये पॉकेट वीटो का प्रयोग किए थे। बीवी गिरी के बारे में बात करें तो ये निर्दलीय राष्ट्रपति चुने गए थे। ठीक है, अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय महिला आयोग किसके जरिए बनाया गया था? तो देखिए, राष्ट्रीय महिला आयोग का स्थापना जो पूछे तो वो उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था। और अधिनियम की बात करें तो अधिनियम आपका 1990 का अधिनियम था। ऑप्शन देखते हैं, अधिनियम संसद द्वारा पारित कर अधिनियम 1990 में हुआ था। तो ऑप्शन इसका जो आंसर सही हो जाएगा वो बी हो जाएगा, संसद द्वारा पारित अधिनियम 1990। भारत के वित्त आयोग द्वारा द्विपक्षीय अध्यक्ष थे। देखिए, वित्त आयोग, वित्त आयोग का जो कौन सा आर्टिकल में है, आर्टिकल 280 वित्त आयोग का वर्णन करता है। ठीक है, और वित्त आयोग का जो आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि द्विपक्षीय अध्यक्ष थे, द्विपक्षीय अध्यक्ष कौन थे? के संथानम थे। 1956 में द्वितीय वित्त आयोग आया था और उसके जो अध्यक्ष थे वो के संथानम थे। ठीक है, और पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है, आप लोग कमेंट करके बताएंगे। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? संविधान के भाग चार में अंतर्वृष्ट उपबंध किसी भी न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं होंगे, ये आपका सही है। तो पूछा जा रहा है सही नहीं है, उसे आपको छांटना है, तो ये स्टेटमेंट आपका बिल्कुल सही है। राज्य यह कर्तव्य होगा कि राज्य का यह कर्तव्य होगा कि कानून बनाने के निदेशक तत्वों को लागू करे, ये भी सही है। देश के शासन में राज्य की नीति निर्देशक तत्व मूलभूत है, ये भी सही है। निदेशक तत्व भारत को विश्व एवं विश्व का एक उन्नत पूंजीवादी देश बनाने के लिए निर्दिष्ट है, ये कथन जो है आपका वो गलत है। अच्छा, अब नीति निर्देशक तत्व की बात करें तो आर्टिकल 36 से इक्यावन में नीति निर्देशक तत्व का वर्णन किया गया है, आर्टिकल थर्टी सिक्स से लेके फिफ्टी वन तक में, है ना। तो ऑप्शन आपका डी जो है ये करेक्ट आंसर है। अच्छा, एक शराबबंदी जो है, शराबबंदी जो बिहार में हुआ, ये नीतीश कुमार ने कौन से आर्टिकल का प्रयोग करके शराबबंदी को किए थे, आप लोग कमेंट करके बताएंगे जरा, लास्ट में इसका आंसर हम आपको बता देंगे। भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाने वाले लोग हैं, तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा जो नियुक्त किए जाते हैं उसे देखिए, वित्त आयोग के अध्यक्ष व सदस्य, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्य, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। तो इस प्रश्न का आंसर आपका डी हो जाएगा। ये सभी व्यक्तियों को राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। अगला है, लोकसभा के सदस्यों की अर्हता में औसत औसत विकल्प को चुनें। देखिए, सबसे पहले चार चीज़ों को ध्यान रखना होता है कि वह भारत का नागरिक हो, उसकी उम्र 25 वर्ष हो, वो किसी लाभ पद पर ना हो, मानसिक रूप से वो उसको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होना चाहिए, और एक चीज़ और है, उसका जो नाम है वो वोटर लिस्ट में होना चाहिए। ठीक है, लोकसभा के सदस्य बनने के लिए ये अर्हताएं हैं। तो ये तीन चीज़ तो फॉलो करता है, एक आपका ये गलत है।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि पहली लोकसभा में विपक्ष में सबसे बड़ा राजनीतिक दल स्वतंत्र पार्टी था। लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष को सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनहत्तर में मान्यता दी गई थी। लोकसभा में यदि किसी दल का न्यूनतम 75 सदस्य स्वरूप न हो तो उसके नेता को नेता प्रतिपक्ष के रूप में मान्यता नहीं मिल सकता। यहाँ पे 75 नहीं, कम से कम उसको 55 वोट चाहिए, 55 सीट चाहिए होता है। विपक्ष के लिए उसको 55 सीट चाहिए होता है, तभी वो विपक्ष का नेता बन पाता है, ठीक है। तो ये पहले ही स्टेटमेंट आपका गलत हो गया, आपको सही चुनना है, तो ये तो गलत हो गया। उससे पहले हम एक चीज़ समझते हैं। सबसे पहले इस सभी चीज़ों का आंसर हम आपका इसका बता देते हैं, केवल दो ही इसमें सही है, बाकी ये भी आपका गलत है, ठीक है। अब एक चीज़ समझते हैं कि देखिए, सबसे पहले जो लोकसभा लोकसभा सीट, लोकसभा, एक मिनट, हाँ, लोकसभा में सीट की संख्या कितनी है? 543 है वर्तमान में, ठीक है। वर्तमान में कितनी सीटें हैं? 543 सीट है। जब हमारा संविधान लागू हुआ था उस समय लोकसभा में 500 सीटें थी, ठीक है। उसके बाद उसमें संशोधन किया गया, सातवां संशोधन जब हुआ था, सातवां संशोधन जब हुआ था तो उसमें 500 से बढ़ाकर कितना कर दिया गया लोकसभा सीटों को? 525 कर दिया गया, ठीक है। उसके बाद सातवां संशोधन के बाद फिर एक और संशोधन हुआ, वो हुआ आपका इकतीसवां संविधान संशोधन, और इसमें 525 से बढ़ाकर 545 कर दिया गया। कितना? 545 कर दिया गया। और हाल ही में 104वां संशोधन हुआ है जिसमें कि जो दो आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्य होते थे उनको समाप्त कर दिया गया है, इसीलिए अभी 543 जो है वो हमारे लोकसभा लोकसभा सदस्य की संख्या है, मतलब सीट की संख्या है 543। तो ये तो आप कंफर्म हो गए हैं कि लोकसभा सीट की संख्या कैसे कैसे था। अब आता है बात कि सबसे पहली लोकसभा में विपक्ष के सबसे बड़ा राजनीतिक दल पार्टी कौन था। तो पहला लोकसभा चुनाव जो है वो उन्नीस सौ इक्यावन से लेके उन्नीस सौ बावन में हुआ था, जिसमें कि चार सौ नवासी सीट के लिए चुनाव हुआ था। उसमें दो पार्टी था, एक तो कांग्रेस था और दूसरा वामपंथी था, कांग्रेस और वामपंथी था, जिसमें कांग्रेस को सबसे ज़्यादा सीट मिला था, कितना? तीन सौ चौंसठ सीट कांग्रेस को मिला था, और वामपंथी को जो सीट मिला था वो सत्ताईस सीट मिला था। तो आपका जो ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा, केवल और केवल दो सही है। उनसठ नंबर प्रश्न देखिए कि भारत का राष्ट्रपति आपातकाल की उद्घोषणा मंत्रिपरिषद की सलाह पर कर सकता है, प्रधानमंत्री की सलाह पर कर सकता है, अपने विवेक पर कर सकता है, और ऑप्शन डी कह रहा है कि तब कर सकता है जब ऐसी उद्घोषणा करने के लिए संघ के मंत्रिमंडल का निर्णय उसे लिखित रूप में ससूचित किया गया हो। तो सबसे इतना कुछ जानने से पहले इसका आंसर आपका डी हो जाएगा, ठीक है। अब इसे समझते हैं। राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा तीन तरीके का होता है आपातकाल की घोषणा। एक तो होता है आपका राष्ट्रीय आपात, दूसरा होता है राष्ट्रपति, और तीसरा होता है वित्तीय आपात। तीन तरीके का होता है, इसमें राष्ट्रीय आपात आर्टिकल तीन सौ बावन में है, राष्ट्रपति आपात तीन सौ छप्पन में है और वित्तीय आपात तीन सौ साठ में है। अब अगर हम राष्ट्रीय आपात की बात करें तो राष्ट्रीय आपात जो है ये मंत्रिमंडल के मंत्रिमंडल की सिफारिश पर राष्ट्रपति करते हैं, मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश पर, है ना। कैसी सिफारिश पर? लिखित सिफारिश पर राष्ट्रीय आपात लगाया जाता है। लेकिन अगर राष्ट्रपति की अगर हम बात करें, राष्ट्रपति आपातकाल जो लगता है उसमें जो होता है वो मंत्रिमंडल की सलाह पर राष्ट्रपति जो है इसको लगाते हैं। और ये न्यूनतम जो होता है वो छः माह के लिए होता है राष्ट्रीय आपात, और मैक्सिमम तीन साल के लिए, छः छः माह करके इसको तीन साल तक बढ़ाया जा सकता है। वही वित्तीय आपात जो होता है ये अनिश्चित काल के लिए होता है और राष्ट्रीय आपात भी अनिश्चित काल के लिए होता है, ठीक है। और वित्तीय आपात जो है ये भी राष्ट्रपति के सलाह पर ही होता है। तो ऑप्शन आपका इसमें से करेक्ट कौन हो जाएगा? डी हो जाएगा। साठ नंबर प्रश्न देखिए, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक निकाय है? तो संवैधानिक निकाय इसमें से कौन है उसे आपको चुनना है। तो संवैधानिक निकाय एक तो आपका हो जाएगा इसमें केंद्रीय सूचना आयोग, उसके बाद है भारतीय रिजर्व बैंक और एक है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। ये सभी क्या है? संवैधानिक निकाय है। बाकी निर्वाचन आयोग आपका संवैधानिक निकाय नहीं है। तो एक दो सॉरी हाँ एक एक मिनट एक मिनट, एक तीन चार होगा इसका आंसर। एक एक मिनट, देखिए ऑप्शन यहाँ पे गलत दिया हुआ है, यहाँ पे एक होगा, एक तीन चार इसका ऑप्शन होगा, ठीक है। यहाँ पे इसको सही कर लीजिएगा, इसके अकॉर्डिंग डी आंसर हो जाएगा, एक तीन चार। अगला प्रश्न है, जल को शुद्ध करने वाला निम्न में से कौन सी विधियां हैं? तो UV radiation system, chlorinations, R RO system, ये सभी जो है जल को शुद्ध करने की विधि है। अगला प्रश्न है, अलियार, ईसापुर और कांगसाबती जैसे ज्ञात स्थानों में क्या समानता है? देखिए अलियार जो है ये आपका कहाँ पे है? अलियार की अगर हम बात करें तो ये आपका तमिलनाडु में है। कहाँ पे? तमिलनाडु में। ईसापुर आपका महाराष्ट्र में है और कांगसाबती जो है ये आपका वेस्ट बंगाल में है, ठीक है। ये तीनों जगह है और ये तीनों जगह जो है इसमें समानता क्या है? तो समानता ये तीनों आपका जल भंडार है, ऑप्शन डी। मीठे पानी की कल्पसर परियोजना अवस्थित है, तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा राजस्थान में स्थित है। मीठे पानी की कल्पसर परियोजना अवस्थित है राजस्थान में। डपोंग विधि, तो यहाँ पर डंपिंग, हाँ डपोंग विधि संबंधित है चावल उत्पादन से। ये डपोंग विधि का प्रयोग सबसे ज़्यादा जापान और फिलीपींस में किया जाता है चावल उत्पादन में, ठीक है, जापान और फिलीपींस में। विश्व में रेशम का सर्वप्रथम प्रचलन हुआ। विश्व में जो रेशम का सर्वप्रथम प्रचलन हुआ था ये कहाँ पे हुआ था? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा चीन में। सबसे पहले रेशम का प्रचलन चीन में हुआ था।
गोल्डन राइस एक प्रचुर स्रोत है विटामिन ए का। गोल्डन राइस प्रचुर स्रोत है विटामिन ए का। भारत में अखबारी कागज की मिल सर्वप्रथम किस राज्य में लगाई गई थी? अब देखिए इसमें आंसर आपसे अगर क्वेश्चन है आपका कि भारत में अखबारी कागज मिल सर्वप्रथम किस राज्य में लगाई गई, तो मध्य प्रदेश के नेपा नगर में उन्नीस सौ सैंतालीस में लगाया गया था, उन्नीस सौ सैंतालीस में मध्य प्रदेश के नेपा नगर में, ठीक है। लेकिन अगर क्वेश्चन ये होता कि भारत में प्रथम कागज उद्योग, तो ये बंगाल के सेरामपुर में अठारह सौ बारह में लगाया गया था, जो कि क्या हो गया था, असफल हो गया था, ठीक है, असफल हो गया था। और सफल वाला जो है वो अठारह सौ सड़सठ में कोलकाता के बालीगंज में लगाया गया था, अठारह सौ सड़सठ में कोलकाता के बालीगंज में, तो ये सफल हुआ था। तो ये असफल था, ये सफल था, लेकिन आपसे सिर्फ और सिर्फ पूछा गया है, इसलिए करेक्ट आंसर आपका ये हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ट्रिटिकेल निम्न में से किन दो देश, सॉरी ऑप्शन आपका है ट्रिटिकेल निम्न में से किन दो के बीच का संकर क्रॉस है, यानी ट्रिटिकेल जो है ये गेहूं और राई के बीच का क्रॉस है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटी एट का। सिक्सटी नाइन देखिए, भारत में सर्वप्रथम कपास मिल यानी सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना किस शहर में हुई थी? तो भारत में सर्वप्रथम कपास मिल यानी सूती वस्त्र उद्योग का जो पूछा गया है इसका आंसर आपका डी हो जाएगा, कोलकाता में, ठीक है। और अठारह सौ बारह में जो हुआ था ये असफल रहा था, और उसके बाद अठारह सौ चौवन में जो आया था वो सफल हुआ था मुंबई वाला, मुंबई वाला सफल हुआ था, ठीक है। लेकिन पूछा गया है कि भारत में सर्वप्रथम कपास मिल की स्थापना किस शहर में हुई थी, तो कोलकाता इसका करेक्ट आंसर है। सबसे पहला पूछा जाएगा, सफल और असफल की बात नहीं है यहाँ पे। अगला प्रश्न है, किस जनजाति में बहुपति विवाह प्रथा शामिल है? तो बहु पर, बहुपति विवाह प्रथा जो है ये आपका जो शामिल है तमिलनाडु के नीलगिरी की एक जनजाति है, जिसका जो जनजाति टोडा जनजाति है, टोडा जनजाति में ये शादी होती है, ठीक है। मीन जो जनजाति है ये राजस्थान क्षेत्र की है, नागा नागालैंड की है, बोडो असम की है, ठीक है। अगला आता है फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? राफेल नडाल ने जीता है। इस प्रश्न का आंसर आपका हो गया, किसको हराकर? कैसर रूड को हराकर, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। पाकिस्तान के तीसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार सितारा ए पाकिस्तान 2022 के लिए किस क्रिकेटर को सम्मानित किया गया? तो सितारा ए पाकिस्तान 2022 के लिए जो सम्मानित किया गया है वो व्यक्ति हैं आपके डैरेन सैमी, जो वेस्ट इंडीज के हैं, डैरेन सैमी, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। 2022 में पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक ईपीआई में कौन सा देश शीर्ष स्थान पे है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा option number B Finland. Option, option B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फिनलैंड। सॉरी एक मिनट, फिनलैंड नहीं होगा, डेनमार्क इसका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डेनमार्क इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और भारत का इस, इसमें जो स्थान है वो टॉप में है, टॉप टेन में है, टॉप लिस्ट फर्स्ट में है, आप लोग समझ रहे होंगे। मेरे कहने का मतलब है कि नीचे से टॉप टेन में है।
180 में 180 रैंक जो है इसका है, ठीक है, भारत का। अगला प्रश्न है, भारत और भारत और डैश ने जलवायु कार्रवाई पर द्विपक्षीय सहयोग बढ़ाने के लिए एक समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कनाडा के साथ। अगला प्रश्न है, भारत किस वर्ष अपना पहला मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान और पहला मानव महासागर मिशन समुद्रयान लॉन्च करेगा? तो इस प्रश्न का आंसर है 2023 तक। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। अब यहाँ से रीजनिंग और मैथ को हम देखते हैं। छिहत्तर नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? तो ए हो जाएगा, पच्चीस इसका आंसर होगा। और सतहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? तो सतहत्तर का ए हो जाएगा, सतहत्तर का भी ए आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं 78 का, 78 क्वेश्चन यहाँ से है कि एक आदमी ने दो दर्जन सेब 24 दर्जन की दर से और एक्स दर्जन सेब 120 में खरीदे। इन दोनों ही प्रकार के सेबों पर खर्च की गई औसत राशि समान है, तब व्यक्ति द्वारा खरीदे गए सेबों की संख्या ज्ञात करें। तो इसका आंसर चौरासी हो जाएगा। 79 का दोस्तों आंसर हो जाएगा आपका option number B, P Q hundred. और 80 नंबर प्रश्न का आंसर जो हो जाएगा वो ए हो जाएगा। आगे देखिए 81 का क्या हो जाएगा, 81 का आपका हो जाएगा सी। और 82 का हो जाएगा, 82 देखिए प्रश्न यहाँ पे है, और 82 का भी सी हो जाएगा। 83 का अगर हम बात करें तो 83 में आपका ए हो जाएगा। 84 का भी सी हो जाएगा दोस्तों, सी। और 85 का आंसर आपका हो जाएगा, 85 का ए हो जाएगा। 86 की अगर हम बात करें तो 86 में भी आपका हो जाएगा बी, 86 में बी हो जाएगा। और 87 नंबर प्रश्न यहाँ पे है, आप लोग देख सकते हैं। और 87, उसके बाद 87 का आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। 88 का आंसर आपका हो जाएगा, 88 का बी। 89 का भी हो जाएगा आपका बी, 89 का भी बी हो जाएगा। और 90 नंबर प्रश्न जो है इसका आंसर आपका डी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं 100 नंबर प्रश्न का, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। 100 का क्या हो, सॉरी सॉरी इसका 90 तो हो गया, डी हो गया आंसर इसका। 91 का एक बार देख लेते हैं, 91 का, हाँ 91 का जो आंसर हो जाएगा वो डी होगा। और 92 का क्या होगा, 92 का सी हो जाएगा, यहाँ पे है 92 का सी। 93 की बात करें तो बी हो जाएगा आपका, बी 800। 94 में क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। और 95 का आपका हो जाए <coughs> सॉरी 95 का हो जाएगा बी।
और 96 का डी हो जाएगा। 97 नंबर क्वेश्चन यहाँ पे है और 97 का आंसर देखते हैं। 97 का क्या होता है, तो 97 का भी बी ही हो जाएगा, y y minus one hundred one. Ninety eight का बी हो जाएगा और 99 का आपका डी हो जाएगा, 99 का डी। 100 नंबर प्रश्न है और इसका आंसर आपका बी हो जाएगा, माइनस तीन। हंड्रेड वन का क्या होगा, हंड्रेड वन का सी हो जाएगा। हंड्रेड टू यहाँ पे आपको छांटना है, आकृति दिया हुआ है, हंड्रेड टू का सी हो जाएगा। हंड्रेड थ्री का हो जाएगा बी, हंड्रेड फोर का डी हो जाएगा और हंड्रेड फाइव का हो जाएगा आपका ए। हंड्रेड सिक्स की बात करें तो सी हो जाएगा, हंड्रेड सिक्स का सी। और हंड्रेड सेवन क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट है, देख सकते हैं आप लोग। और हंड्रेड सेवन का आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। हंड्रेड एट की बात करें तो हंड्रेड एट में भी ए हो जाएगा और हंड्रेड नाइन डी हो जाएगा। हंड्रेड टेन में आपका आंसर हो जाएगा, हंड्रेड टेन में सी। हंड्रेड इलेवन का देखिए एक बार स्टेटमेंट वाली प्रश्न है तो छोटा करेंगे तभी पढ़ पाइएगा पूरा को। तो हंड्रेड इलेवन का हो जाएगा दोस्तों, हंड्रेड इलेवन का आपका निकल के आएगा जो आंसर वो होगा सी। केवल निष्कर्ष दो और तो एक और तीन निष्कर्ष निकालता है। आगे देखते हैं वन हंड्रेड ट्वेल्व का क्या हो जाएगा, वन हंड्रेड ट्वेल्व का भी ए होगा और वन थर्टीन का जो होगा ये भी आपका सी हो जाएगा। वन फोर्टीन का बी हो जाएगा। वन फिफ्टीन देखिए दोस्तों, वन फिफ्टीन का आपका डी हो जाएगा और वन सिक्सटीन का बी, वन सेवेंटीन का ए हो जाएगा, वन एटीन का भी ए हो जाएगा और वन नाइनटीन का क्या होगा ए, वन हंड्रेड ट्वेंटीन का भी ए हो जाएगा, वन ट्वेंटी वन का सी हो जाएगा और वन ट्वेंटी टू का डी हो जाएगा आपका। वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री का कितना होगा तो ए हो जाएगा, वन ट्वेंटी फोर का बी और वन ट्वेंटी फाइव ये प्रश्न रहा आपका। आगे देखिए इसका आंसर।
125 का आंसर जो हो जाएगा 125 का वो आपका डी हो जाएगा, ठीक है। 126 का बी हो जाएगा और 127 का क्या होगा तो एक बार देख लेते हैं। 127 का थोड़ा सा मुझे कन्फ्यूजन है इसमें। 127 का आंसर सी हो जाएगा, सी 127 का। और डी का क्या हो जाएगा तो <coughs> दोस्तों 128 का डी हो जाएगा। 129 की अगर हम बात करें तो 129 का सी हो जाएगा और 30 का ए हो जाएगा। अब आ गए ये 31 पे देखते हैं, 31 का डी हो जाएगा, 32 का भी सी हो जाएगा और 33 का ए हो जाएगा बहन। 34 में 34 में डी हो जाएगा और 35 में जो आंसर आएगा आपका, इधर देखिए 35 का, 35 का आ जाएगा ए दामाद। 36 यहाँ पे डायग्राम वाली प्रश्न है दोस्तों, तो छोटा करना पड़ेगा। 136 का बी हो जाएगा, 137 का हो जाएगा ए, 138 का ए हो जाएगा और 139 का भी आपका ए ही होगा आंसर। देख लेते हैं एक बार, ए ही है। 140 का क्या हो जाएगा, 140 का भी ए हो जाएगा 108। अब 141 का आंसर देखिए तो 141 का आपका हो जाएगा सी और यहाँ पे 142 है, 142 और 142 का जो आंसर होगा वो डी होगा आर. 143 का ए हो जाएगा, 144 का बी हो जाएगा। अब 145 पे आइए, 145 से 146 तक आंसर इसमें स्टेटमेंट को पढ़िएगा तभी सॉल्व होगा। तो 145 का आपका बी होगा और 146 का जो होगा 146 का वो सी हो जाएगा, 147 का ए और 148 का डी, ठीक है। 149 और 50 को देखिए, 149 का आपका ए है और एक मिनट ए ब्लू और इसका हैंडल बार होगा, ठीक है। तो ये आपका 150 प्रश्न का सीरीज था। कैसा लगा? अच्छा लगा तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा और वीडियो को शेयर ज़्यादा कीजिए। आप लोग शेयर नहीं करते हैं, अभी बहुत कम जा रहा है, मुझे अच्छा नहीं लगता है बिल्कुल भी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।